Welcome to Sana online classes. So आज की वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं प्रारंभिक पठन कौशल व लेखन विकास EGR Hindi. इस वीडियो में हम चार मॉड्यूल सॉल्व करेंगे, unit number 21, unit number 22, unit number 23 और 24। इससे पहले मैंने 1 टू 20 तक जितनी भी यूनिट्स थी सब सॉल्व करके अपलोड कर दी है। सबका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, या फिर आप मेरी प्लेलिस्ट है टीचर ट्रेनिंग के नाम से, वहाँ से चेक कर सकते हैं, या फिर इसकी भी प्लेलिस्ट बनी हुई है प्रारंभिक पठन कौशल व लेखन विकास, इसी नाम से है, आप उसमें भी जा कर के देख सकते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहे और आप आसानी से अपने मॉड्यूल को सॉल्व कर पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यूनिट नंबर 21 लेखन व लेखन के प्रकार, क्लिक करके सॉल्व करना शुरू करें। देखिए पहला क्वेश्चन दिया गया है, प्रारंभिक चरणों में जब बच्चे स्वतंत्र लेखन की ओर बढ़ते हैं तो केवल बुनियादी कौशलों पर ध्यान देने से, उत्तर है इसका बच्चों की खुली सोच बाधित होती है। इस पर क्लिक करके नेक्स्ट करें। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, कक्षा में राजेश जी बच्चों को श्रुतलेख बोलने पर कार्य कर रहे हैं, इस कार्य में राजेश जी किस बात का आकलन करते हैं? उत्तर है इसका उपरोक्त सभी। इस पर क्लिक करके नेक्स्ट कर दें। देखिए नेक्स्ट है, उच्च स्तरीय लेखन कौशल के आकलन में शामिल है। उत्तर है इसका किसी विषय पर व्यवस्थित व सार्थक वाक्य निर्माण। क्लिक करके आगे बढ़ जाएं। देखिए नेक्स्ट है, बच्चों के लेखन कार्य का आकलन करते समय हमें किस बात पर का ध्यान रखना चाहिए? उत्तर है उपरोक्त सभी, मतलब विचारों की मौलिकता, विचारों की क्रमबद्धता और लेखन के यांत्रिक पहलू। नेक्स्ट कर दें। देखिए नेक्स्ट है, शिखा जी ने अपनी कक्षा में बच्चों को उनकी मम्मी द्वारा बनाई गई किसी एक चीज़ की प्रक्रिया को लिखने का कार्य दिया। बच्चों ने यह प्रक्रिया लिखते समय तमाम वर्तनी और व्याकरण संबंधी त्रुटियां की। आपके अनुसार शिखा जी को क्या करना चाहिए? इसका आंसर है बच्चे के अभिभावक से शिकायत करनी चाहिए। इस पर क्लिक करके नेक्स्ट कर दें। देखिए नेक्स्ट है, बच्चों के सीखने में आ रही समस्याओं को पहचानने के लिए क्या किया जाना वाला आकलन है? उत्तर है इसका योगात्मक आकलन। क्लिक करके नेक्स्ट कर दें। देखिए नेक्स्ट है, आकलन का उद्देश्य है बच्चे का मूल्यांकन करना। क्लिक करके नेक्स्ट करें। देखिए नेक्स्ट है, आकलन ज़रूरी होता है। उत्तर है उपरोक्त सभी। इस पर क्लिक करके नेक्स्ट कर दें। देखिए नेक्स्ट है, आकलन में बच्चों को डैश दिया जाता है। उत्तर है इसका फीडबैक। क्लिक करके आगे बढ़ जाएं। देखिए नेक्स्ट है, एक बच्चे का कक्षा कार्य जांचते समय रीमा जी कुछ इस प्रकार का कार्य देखने को मिलता है। चित्र में दिखाए गए कार्य को देखकर बताएं कि इस बच्चे के साथ रीमा जी की किन कौशलों पर अधिक कार्य करने की ज़रूरत है। देखिए पहले देख लेते हैं इस कार्य को। देखिए इस तरह से लिखा है ये कार्य।
देखिए इसका आंसर है उच्च स्तरीय लेखन कौशल। इस पर क्लिक करके नेक्स्ट करें। देखिए सबमिट का ऑप्शन आ गया है, सबमिट पर क्लिक कर दें। टोटल क्वेश्चन टेन थे, हमने सॉल्व भी टेन कर लिए हैं। देखिए स्कोर टेन आउट ऑफ टेन आ गया है, इसका मतलब सारे क्वेश्चन सही तरीके से सॉल्व हुए हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट मॉड्यूल की तरफ और वो सॉल्व करते हैं। देखिए अब है यूनिट नंबर ट्वेंटी टू, लेखन कौशल विकास के विभिन्न आयाम। इस पर क्लिक करके सॉल्व करना शुरू करें। देखिए पहला क्वेश्चन दिया गया है, लेखन का तात्पर्य बच्चों को लिखित भावाभिव्यक्ति के लिए तैयार करना होता है। आंसर है इसका सत्य। इस पर क्लिक करके नेक्स्ट करें। देखिए नेक्स्ट है, उभरते लेखन के बाद बच्चे डिकोडिंग संबंधित लेखन सीखते हैं। सत्य है, क्लिक करके आगे बढ़ जाएं। देखिए नेक्स्ट है, सही वाक्य संरचना की समझ शामिल है। उत्तर है इसका भाषाई कौशल में। क्लिक करके नेक्स्ट कर दें। देखिए नेक्स्ट है, पाठ का शीर्षक देना शामिल है संज्ञानात्मक कौशल में। क्लिक करके नेक्स्ट करें। देखिए नेक्स्ट है, भाषाई कौशल में शामिल है लिपि और ध्वनि के सह संबंधों की समझ, सही वाक्य संरचना और विराम चिन्हों की समझ। सत्य बात है, क्लिक करके नेक्स्ट कर दें। देखिए नेक्स्ट है, अनुच्छेद पूरा करें। उत्तर है इसका संरचनात्मक लेखन। इस पर क्लिक करके आगे बढ़ जाएं। देखिए नेक्स्ट है, उभरता लेखन। इसका आंसर है बच्चे आड़ी तिरछी रेखाएं खींचते हैं। क्लिक करके नेक्स्ट कर दें। देखिए नेक्स्ट है, क्या लिखना है इसके बारे में सोचना है। उत्तर है इसका संज्ञानात्मक कौशल। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, संज्ञानात्मक कौशल है। आंसर है इसका उच्च स्तरीय कौशल। क्लिक करके नेक्स्ट कर दें। देखिए नेक्स्ट है, भाषाई कौशल है। इसका उत्तर है बुनियादी कौशल। क्लिक करके नेक्स्ट करें। देखिए सबमिट का ऑप्शन आ गया है, सबमिट पर क्लिक कर दें। टोटल क्वेश्चन टेन थे, हमने सॉल्व भी टेन कर लिए हैं, कोई भी क्वेश्चन स्किप नहीं हुआ है। देखिए स्कोर टेन आउट ऑफ टेन आ गया है, इसका मतलब सारे क्वेश्चन सही तरीके से सॉल्व हो गए हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट मॉड्यूल की तरफ और वो सॉल्व करते हैं। देखिए अब है यूनिट नंबर ट्वेंटी थ्री, पठन की रणनीतियाँ एक परिचय। क्लिक कर दें। प्ले पर क्लिक करने के बाद सॉल्व करना शुरू करें। देखिए पहला क्वेश्चन दिया गया है, बच्चों को कहानी की किताब पढ़कर सुनाते समय राजेश जी धीरे धीरे पढ़ते हैं और बच्चे अपनी उंगली एक एक शब्द के साथ आगे बढ़ाते हैं। राजेश जी बच्चों के साथ इस तरह का कार्य क्यों कर रहे हैं? उत्तर है इसका प्रिंट के प्रति चेतना विकसित करने के लिए। क्लिक करके नेक्स्ट करें। देखिए नेक्स्ट है, यदि आपको अपने बच्चों में सुनकर समझने की क्षमता का विकास करना हो तो आप पठन की किस रणनीति का प्रयोग करेंगे? उत्तर है इसका इंटरैक्टिव पढ़कर सुनाना। क्लिक करके नेक्स्ट करें। देखिए नेक्स्ट है, साझा पठन की रणनीति का प्रयोग करते समय पाठ का स्तर बच्चों की पठन क्षमता से ऊपर होता है। क्लिक करके आगे बढ़ जाएं। देखिए नेक्स्ट है, इंटरैक्टिव पढ़कर सुनाने के दौरान। उत्तर है बच्चे सुनते हैं और शिक्षक बच्चों के लिए पढ़ते हैं। नेक्स्ट कर दें।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, दायित्वों का क्रमिक हस्तांतरण बताता है कि जब शिक्षक द्वारा बच्चों को दी जाने वाली मदद अधिकतम होती है तो बच्चों की जिम्मेदारी न्यूनतम होती है। क्लिक करके नेक्स्ट करें। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, बच्चों और शिक्षकों के दायित्वों के आधार पर पठन की रणनीतियों को तीन श्रेणियों में बांटा गया है। आपके अनुसार मार्गदर्शन युक्त पठन को किस श्रेणी में रखा जाएगा? उत्तर है इसका बच्चों द्वारा पढ़ना। क्लिक करके नेक्स्ट कर दें। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, शेखर जी अपनी कक्षा के बच्चों को शब्दों की एक सूची देते हैं जिसे बच्चे फटाफट पढ़ लेते हैं, लेकिन जब वे बच्चों को नई कहानी पढ़ने के लिए देते हैं तो बच्चे उसे अटक अटक कर पढ़ते हैं। आपके अनुसार बच्चों को इस समस्या का मुख्य कारण क्या है? उत्तर है पढ़ने के पर्याप्त अवसर न देना। क्लिक करके नेक्स्ट कर दें। देखिए नेक्स्ट है, शब्द पहचान और भाषाई समझ के लिए दो बातें ज़रूरी हैं, एक है पढ़ने की लगन और दूसरी है पढ़ने की इच्छा। इस पर क्लिक करके नेक्स्ट करें। देखिए नेक्स्ट है, एक शिक्षिका अपनी कक्षा में बच्चों को कहानी सुनाने के बाद बच्चों के साथ कहानी की समीक्षा कर रही हैं। आपके अनुसार शिक्षिका बच्चों के साथ भाषा शिक्षण कौन सी पद्धति पर कार्य कर रही हैं? अर्थ आधारित। क्लिक करके नेक्स्ट करें। देखिए नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा कौशल अंश आधारित कार्य से संबंधित है? उत्तर है इसका दृश्य शब्द पहचान। क्लिक करके आगे बढ़ जाएं। देखिए सबमिट का ऑप्शन आ गया है, सबमिट पर क्लिक कर दें। इसमें भी क्वेश्चन टेन थे, हमने सॉल्व भी टेन कर लिए हैं। देखिए हमारा स्कोर टेन आउट ऑफ टेन आ गया है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट मॉड्यूल की तरफ और वो सॉल्व करते हैं। देखिए नेक्स्ट मॉड्यूल है यूनिट नंबर ट्वेंटी फोर, संवेद से स्वतंत्र पठन की ओर। क्लिक करके सॉल्व करना शुरू करें। देखिए पहला क्वेश्चन दिया गया है, स्वतंत्र पठन बच्चों में डैश के विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। उपरोक्त सभी, मतलब प्रवाह, शब्दावली, पृष्ठभूमि, ज्ञान। क्लिक करके नेक्स्ट करें। देखिए नेक्स्ट है, पठन अभ्यास की योजना बनाने के लिए शिक्षक को समय विभाजन, सामग्री का चुनाव और डैश की आवश्यकता होगी, मतलब रणनीति का चुनाव की आवश्यकता होगी। इस पर क्लिक करके नेक्स्ट कर दें। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, जॉन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट निम्नलिखित में से किसको मापता है? उत्तर है सामर्थ्य। इस पर क्लिक करके नेक्स्ट करें। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, जब शिक्षक अपने सहयोग और मार्गदर्शन के स्तर को बच्चों के कौशल के स्तर पर रखता है तो उसे कहते हैं। उत्तर है zone of proximal development. Click करके आगे बढ़ जाएं। देखिए नेक्स्ट है, जब बच्चे प्रवाह के साथ पढ़ने का अभ्यास करते हैं तो वे, उत्तर है शिक्षक का अनुकरण करते हुए पढ़ते हैं। नेक्स्ट कर दें क्लिक करके। देखिए नेक्स्ट है, बच्चों के साथ मार्गदर्शन युक्त पठन की रणनीति का प्रयोग कब करना चाहिए? उत्तर है उपरोक्त सभी। क्लिक करके आगे बढ़ जाएं। देखिए नेक्स्ट है, मार्गदर्शन युक्त पठन के लिए ऐसे पाठों का चयन किया जाना चाहिए जिनमें, उत्तर है बच्चे नब्बे से पंचानबे शब्दों को सही पढ़ लेते हैं। देखिए नेक्स्ट कर दें। देखिए नेक्स्ट है, आपको यदि संवेद पठन हेतु अपनी कक्षा के बच्चों के लिए पठन सामग्री का चयन करना हो तो आप कैसे पाठ का चयन करेंगे? उत्तर है बच्चों के पठन स्तर के लगभग बराबर। नेक्स्ट कर दें। देखिए नेक्स्ट है, जब शिक्षक और बच्चे किसी कहानी को एक साथ पढ़ते हैं तो उसे डैश कहते हैं।
समवेत पठन। क्लिक करके आगे बढ़ जाएं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, बच्चों के पठन में प्रवाह के लिए आवश्यक है कि उन्हें पढ़ने के अधिक से अधिक अवसर दिए जाएं। नेक्स्ट कर दें। देखिए सबमिट का ऑप्शन आ गया है, सबमिट पर क्लिक कर दें। इसमें भी टोटल टेन क्वेश्चन थे, हमने सॉल्व भी टेन कर लिए हैं, कोई भी क्वेश्चन स्किप नहीं हुआ है। देखिए स्कोर भी हमारा टेन आउट ऑफ टेन आ गया है, इसका मतलब सारे क्वेश्चन सही तरीके से सॉल्व हो गए हैं। आने वाले वीडियो में इसके आगे के मॉड्यूल सॉल्व हो जाएंगे, आप वो भी चेक करते रहिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ, आप सब खुश रहें। Thank you for watching my video.